Hello everyone, welcome to Kukreja classes. In this video I will explain you maths facts. यानी इस वीडियो में मैं आप लोग को Maths Facts के बारे में बताऊंगा। मैं इस वीडियो को ख़त्म करने के बाद आप पांच Maths Facts के बारे में जानेंगे। कुछ Maths Facts के बारे में जानते होंगे और कुछ के बारे में नहीं जानते होंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, ताकि और मैं आप लोग के लिए Maths Facts के बारे में बता सकूं कि Maths की ओरिजिन, Maths में क्या-क्या होते हैं, Maths के कौन से चीज़ें कहाँ से आई हैं, तो हम लोग इस वीडियो में सीख सकेंगे। जैसे सबसे पहला Maths Facts हम लोग जानते हैं कि zero is the only number which can not be represented by the Roman numeral. यानी कि जीरो एक ऐसा नंबर है जो रोमन न्यूमेरल्स, रोमन न्यूमेरल्स में रिप्रेजेंट नहीं हो सकता, यानी कि ज़ीरो का कोई भी स्पेसिफिक सिंबल नहीं बना हुआ है। ज़ीरो का कोई भी स्पेसिफिक सिंबल नहीं है, बाकी सबका सिंबल है, सबको आप लोगों को पता ही है, लेकिन ज़ीरो एक ऐसा नंबर है जिसका कोई भी स्पेसिफिक सिंबल रोमन न्यूमेरल में नहीं बना है। अब हम लोग फैक्ट टू के बारे में जानते हैं। फैक्ट टू क्या कहता है? सब लोग जानते होंगे कि प्लस और माइनस साइन क्या होता है। सब लोग जानते हैं प्लस का मतलब होता है ऐड करना, माइनस का मतलब होता है सब्ट्रैक्ट करना। तो ये साइन जो है, सिंबल है, were used as early as 1489 AD, यानी आज से 500-600 साल पहले ये यूज़ हुए थे प्लस और माइनस साइन। तो ये Maths के फैक्ट्स हैं, यानी कि प्लस और माइनस साइन जो सिंबल है वो यूज्ड हुआ था अर्ली एज 1489 में एडी में, यानी कि आज से 500-600 साल पहले। ओके, अब हम लोग अपने अगले Maths Facts पे आएंगे जो कि बहुत यूनिक है, जो बहुत लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन आप आज लोग इस वीडियो को देखने के बाद जान पाएंगे। जैसे from 0 to 1000 the letter A only appear in 1000, यानी कि 0 से 1000 तक की जब हम काउंटिंग लिखते हैं, 0 से 1 तक की, सिर्फ 1000 ही एक ऐसा नंबर है जिसमें केवल ये ए रिप्रेजेंट होता है, बाकी और किसी में भी ए रिप्रेजेंट नहीं होता है। आप चेक कर सकते हैं, 1 की स्पेलिंग लिख के 2 की, ऐसे 1 से लेकर के 199 तक स्पेलिंग लिख के चेक कर लेंगे तो किसी में भी ए नहीं आएगा। जैसे ही आप 1000 लिखोगे उसमें 1000 में तुरंत क्या आ जाएगा, ए। यानी कि 0 से 1000 तक की जब हम काउंटिंग करेंगे तो लेटर ए केवल अपीयर होगा 1000 में। तो आज के पहले ये वाला फैक्ट कभी जाना था? नहीं। तो ये न्यू फैक्ट है कि कैसे हम लोग जाने कि वन ज़ीरो से लेकर के 1000 तक की अगर हम लोग नंबर नेम लिखते हैं तो उसमें 1000 ही एक ऐसा नंबर है जिसमें ए मिला था।
अब हम लोग अपने फैक्ट नंबर फोर पे आते हैं, जो कि बहुत लोग को नहीं पता होगा। Every odd number has E in it. इसका मतलब क्या है कि एवरी ऑड नंबर, यानी कि सिंपल सी बात है, कोई भी ऑड नंबर ले लो, जैसे पहला ऑड नंबर क्या होता है वन, तो वन की स्पेलिंग क्या होती है ओ एन ई वन, तो इसमें भी देखो लास्ट में ही आया। फिर अगला ऑड नंबर क्या होता है थ्री, तो थ्री की स्पेलिंग क्या होती है T H R double E, इसमें भी देखो दो ई है। फिर उसके बाद अगला नंबर क्या है फाइव मान लो लेते हैं, तो फाइव की स्पेलिंग क्या होती है एफ आई वी ई फाइव, उसके भी लास्ट में ई है। फिर अगला ऑड नंबर क्या होता है सेवन, तो सेवन की स्पेलिंग होती है S E V E N, तो उसमें भी ई ई है। अगर अगला नंबर हम लोग लेते हैं नाइन, तो N I N E nine, तो हो गया ना प्रूफ Maths Facts में कि every odd number has E in it, कि मतलब कोई भी ऑड नंबर हम लोग लेते हैं तो उसमें ई जरूर होता है। लास्ट वाला जो फैक्ट है वो बहुत ही Amazing Fact है, जो बहुत लोगों को उसके बारे में पता ही नहीं होगा, लेकिन इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद पता चल जाएगा। जो फैक्ट नंबर फाइव है वो सब सीख जाएंगे। इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखेंगे ताकि हम लोग वन से लेकर के फाइव तक Amazing Facts को देख सकें। ओके, क्या आप लोग जानते हैं, do you know the magic number is nine? क्या आप लोग को पता है कि नाइन जो है एक वो मैजिक नंबर है? नहीं, किसी को नहीं पता होगा। क्यों मैं नाइन एक मैजिक नंबर है? नाइन इसलिए मैजिक नंबर है कि अगर हम लोग नाइन को किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो उसका जो नंबर आएगा, आंसर आएगा, अगर हम उसको ऐड करेंगे तो उसकी वैल्यू नाइन आएगी। देखें फैक्ट को, जैसे अगर हम लोग लिखें नाइन की नाइन इंटू फाइव की हम लोग ने एक एग्जाम्पल, तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और फाइव और फोर ऐड करने पे कितना आया नाइन। अगर मान लो हमने एक नंबर लिया एट इंटू नाइन किया तो एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, इसमें नाइन हमने लिया ही है, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, तो देखो फिर सेवन और टू ऐड किया तो कितना आया नाइन। मान लो हमने नाइन को मल्टीप्लाई किया थ्री में तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, अब सेवन और टू ऐड किया तो कितना आएगा नाइन। तो देखा, यानी कि किसी भी नंबर में अगर हम लोग नाइन को मल्टीप्लाई करते हैं तो मैजिक क्या आया, जो उसका आंसर आया, अगर उस आंसर को हम लोग प्लस करेंगे तो हमें आंसर क्या मिलेगा नाइन। Thank you. ऐसे ही Amazing Facts जानने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.